ओम सर्वमंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है आपके कान। ध्वनि को मस्तिष्क तक पहुँचाने वाला मुख्य अवयव हमारे कान हैं। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार कान का आकार हमारे व्यक्तित्व और स्वभाव का स्पष्ट निर्देशन करता है। कान की आकृति से व्यक्ति के संबंध में पूर्ण जानकारी प्राप्त की जा सकती है। जैसे यदि स्त्री के कान लंबे और सुंदर ढंग से घुमावदार हों तो वह सौभाग्यशाली एवं पुत्रवती होती है, परंतु यदि कान छोटे, सिराओं से युक्त, कुटिल तथा पतले हों तो अशुभ सूचक माने जाते हैं। सामान्य कानों वाला व्यक्ति कर्मठ, विश्वसनीय, स्वावलंबी, धीरजवान, चरित्रवान एवं मितभाषी होता है। ऊर्ध्वगत कान वाला व्यक्ति स्त्रियों के प्रति आसक्ति रखने वाला, धर्म भीरु, शर्मीला, मृदुभाषी और एकांत प्रिय होता है। अत्यंत छोटे निम्नगत कान वाला व्यक्ति परधन का लालच रखने वाला, बहुभोजी, स्वार्थी, सतर्क रहने वाला और हित के लिए सतत प्रयत्नशील होता है। आकार की दृष्टि से अत्यधिक बड़े कान वाला व्यक्ति अत्यंत भाग्यवान होता है। छोटे कान वाला चतुर और उद्योगशील होता है। वर्तुलाकार कान वाला व्यक्ति उदार, कला प्रेमी, भावुक, काव्यशास्त्र तथा संगीत में रुचि रखने वाला होता है। छोटे और मोटे कान वाला कृपणता के द्योतक होते हैं। ये लोग संकुचित विचार वाले, सीमित क्षेत्र वाले होते हैं। ये लोग अत्यधिक धन संग्रह नहीं कर पाते, परंतु किसी एक क्षेत्र के विशेषज्ञ होते हैं। पतले और छोटे कान निर्धनता के सूचक हैं। यदि कान के नीचे का भाग बहुत पतला हो तो व्यक्ति निर्धन, दूसरों पर आश्रित तथा भिक्षुक होता है। यदि कान आकार में बड़े, मांसल तथा पुष्ट हों, व्यक्ति धनी, माननीय, सुखी और उदार चित्त वाला होता है। यदि ऊपर की ओर फैले हुए बड़े कान के नीचे का छोर मांसल हो तो व्यक्ति परोपकारी, उदार चित्त, जनता का प्रिय तथा माननीय होता है। यदि कान के ऊपर के छोर नुकीले, पुष्ट, मांसल और नीचे की ओर पुष्ट हों तो व्यक्ति तत्कालिक, कार्यशील, निर्देशक तथा संतुष्ट प्रवृत्ति का होता है। यदि साधारण से अत्यधिक बड़े कान हों तो व्यक्ति क्रूर, निर्दयी होता है। यदि कान आवश्यकता से अधिक छोटे हों तो अशुभ होते हैं। ऐसा व्यक्ति पापी, निर्धन तथा पराजित होता है। जिनके कानों पर लंबे बाल हों वे दीर्घायु एवं धन अर्जित करने वाले उच्च पदस्थ होते हैं। जिनके कान माथे की ओर चिपके से दिखाई देते हैं वे गहन विचारशील होते हैं। वे शीघ्र किसी निर्णय पर नहीं पहुंच पाते। जिस व्यक्ति के कान का निचला भाग मांसल हो वह संतोषी तथा लाभान्वित होता है। इसी प्रकार कान का ऊपरी भाग माथे से दूर हो वह अति शीघ्र निर्णय लेने वाला एवं तात्कालिक कार्य में रत रहता है। ऐसे लोग वर्तमान में जीते हैं। वे लोग कभी चिंताग्रस्त एवं विचारशील नहीं होते। यदि साधारण आयतन से अधिक कान के नीचे का भाग मांसल और फूला हुआ हो तो जातक को कार्य में संतोष, सफलता की प्राप्ति एवं धन संपत्ति का लाभ होता है। और यदि नीचे फूले हुए भाग में सिकुड़न हो तो दूसरों के निमित्त धन का अपव्यय और स्वयं के धन संग्रह में बाधाएं आती हैं। यदि कान के ऊपर का भाग मांसल और कुछ चौड़ा हो तो व्यक्ति धन संग्रह करने में सफल होता है। यदि कान का ऊपरी भाग सकरा या ढालू आकार का हो तो व्यक्ति के पास धन आगमन तो होता है परंतु टिक नहीं पाता। जिनके कान की लटकनी त्वचा से दूर और बड़ी हो, ऐसे लोग धन संपन्न होते हैं। और इसी प्रकार जिनके कान की लटकनी त्वचा से जुड़ी हुई एवं छोटी हो, उनके पास बड़ी कठिनाई से धन संग्रह हो पाता है। इस प्रकार सामुद्रिक शास्त्र में वर्णित कान के विभिन्न प्रकारों से अपने व्यक्तित्व की पहचान करें। जय श्री राम।